आपके रेस्पॉंसिबिल्टी तो अपकूतिया अपने क्यूं गएवलों को बताए ना कभी चीज तो न कभी मैंने ना कभी मेरी बैहने के था ने कि a बुराई ही जो अने सुस्राल की कभी भी की हो तो फिर बड़ा इजट का रिश्टा करती है ने तो माँ पस जाती है अपनी पसंद मेरे चाचा ने शादी की मेरी दादी के कहने पर मेरी दादी उनसे कहती थी ऐसी है चांद का टुकडा जब शादी हुई तो छे महीने बाद माँ जगड़े शुरू हो गए तो चा मैं रिस्पंसिबिलिटी है यह आप आने लगी ती कि अब यह बड़े रिस्पंसिबिलिटी क्यों कि उसने कहना है मेरा जिमा तोश-फोश वो तो जो अम्मी आपकी पसंद किया था भुखते हैं नहीं मैं जब भुगतने का इंशाला इंशाला मौकाई लिया इंगेजमेंट अभी तो हुई भी है लेकिन मैं जानती तो अभी तो इस साल के अंड में इंशाला वैसे भी मैं एक बात और जो कहते हैं ना जी यह मेरी बहू नहीं मेरी बेटी है तो मैं कहते हूं बहू को बहू के हिस्से में भी प्यार दिया जा सकती है इस बात पर बहू को बहू के रि उसको उसी में रिस्पेक्ट दें और बेटी बेटी में तो इस बात पर कभी काईल हो इनी सकती कि बहू बेटी है या सास माँ है नहीं देखे हैं मैं आपको एक मिसाल दूँ एक गलती आपकी बेटी करती है वही गलती आपकी बहू करती है आप बेटी को घर से निकालेंगी या बहू तो अभी अभी की बात है पर्वीन मैं अभी जब रहे इती तो मैं तो बाहर वो गाय थी तो उसका गोश्ट भी और मुझे तो बोटियां बड़ी अच्छी वाली चाहिए होती है चर्बियों है तो मैं तो दो वज़े खसाई आया और मैं साड़े साथ बज़े तक वहां बैठी रही तो अगर आज में वह गोश्ट भूश्ट बनबा के तो अब मेरी बेटी अंदर से आती थी वह मुपे ऐसे रख्या दे अब मैं क्या करने है यह वह चली जाती थी अब मैं उस वक्त यह सोच रही थी कि मेरी बेटी है मैरे अपने घर वाली है लेकिन इत तो अगर वह पास नहीं आ रहे हैं कि आप कर देती हम भाँ भूत हो फाइन मेरी बेटी है यही मेरी अंदर भाहू बैटी हो और वह ना आए तो मैं पकती ही रहूँगी इधरिटी हो इदर से हैं मैं कब से बैठी हुए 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 अपनी अपनी सुस्राल को ओन करें आपने मिया आपका आप पसाते हैं आप लिए टो वेल्कम बैक आफटर दे ब्रेक अज़ वब देख रहे हैं और आज हमारे साथ बहुत ही प्यारी-प्यारी माई मौजूद है सासे मौजूथ हैं जिन्होंने अपने घर को बड़े अच्छे प्यारे तरीके से जो हैं वो समेट के रखा है और माओं की रिस्पॉंसिबिलिटी एक तरह से कहते हैं यह होती भी है कि किस तरीके से वो अपने घरवनों के सब्सक्राइब ख्याल रखें अच्छा मुझे यह बताएं मैं अभी अगर हम जरा आप जो रिसर्च भी है वो भी बताती कि अब के टाइम में जो डिवोर्स रेट है और इसमें सिर्फ फुला के जो रेट हैं वो काफी ज्यादा बढ़ गया है बहुत सारी सी शादियां मतलब आप जरा से दो तीन महीने त आपको मुबारिक बात देने में तो पता चलता है अच्छा भी हो तो यह बड़ा एक मसला आजकल हो गया है तो उसमें आपको वैसे क्या लगता है परवीन जी सबसे पहले आपसे पूछना चाहूंगी कि क्या रीजन बन रही है कि आजकल हमारी शादियां जो हैं मतलब जाती है जब आजादी सल्ब हो जाए तो फिर इनसान का वहां रहना बहुत मुश्किल हो जाता है और फिर आखरी रास्ता यही होता है दिवोर्स ले बहुत रेट बड़ावा है दिवोर्स का और मेरी अपनी फैम्ली में भी हुई है एक-दो डिवोर्स होई हैं लड़किय अगर आपकी है भी वो एक जगह पर आके पता नहीं क्या हो जाता है कि वो अड़िस्टेंडिंग जो नजर आ रही होती है वो एक्चुली अड़िस्टेंडिंग नहीं होती है मतलब एक समझ होता करके कर लेतें और बाद में पिश्टातें और ये मोस्ली शादियां जो है ये लव मेरिज और बहुत जगह तो माबाप के पेरिंट्स की पसंद की शादियों में भी यही मसला आ गया है कि मैं नहीं समझती कि तलाग को इतना इजी क्यों ले लिया है लोगों माबाप कहते हैं ले लो तलाग कई रातें कोई सो ना सकाओ आर्टिस्ट इस तरह की बातें सुनने के बाद उसकी सहत पर एफेक्ट हुआ हो उसकी बेटी की शादी हुई है उसके भी सुस्राल वाले ह है उसकी अपना एक सर्कल है फैमिली लाइफ है और कुछ जिन्दगियों ने अभी जिन्दगियों में शामिल होना होता है तो हर चीज एफेक्ट होती है लेकिन अलहमदोलिल्ला मैंने बड़े अच्छे तरीके से और मधिया मैं एक ऐसा पब्लिक फिगर हूँ आपको बड मेरे खांदान से, मेरे बारे में बाहती है, तो आप को पता चलेगा, कि मैं अपनी फैंमिली भी अपने बहन भाईयों के लिए मेरे चो सुस्राण है, तो ये एक नाइट मेर है खर इन्सान की जिन्दगी में आता है गुजर जाता है, और बस जरूरत होती है क्या आप सबर करें शायद कभी मैंने सबर का दामन छोड़ा था मुझे नहीं चोड़ना चाहता है और यह चीज़े मैंने बड़ी जगाए ले कुछी आप इंसान है बिलकुल बिलकुल तो अब मैंने मुझे लगता है कि जीना सीथ लिए अपको पता है आपके बच्चे आपको जीना सिखा राती है कि आपको किस तरह से जीना है तो आम्दलिल्ल्ह मुझे मेरी ऑलाद ने बहुत अच्छा सबक दिया कि मुझे किस तरह से जीना है और मेरी बहुत फैवर में है और आम यह जो इन्होंने खातुनने बात की मैं समझ रही हम और चुके इस सोशल मीडिया पर बहुत आई तो इसलिए मैं इसको बोलने में भी मुझे वो नहीं है मैं कहती हूं कि हर किसी में सबर होना चाहिए और हर किसी को सबर का फल मिलता है अगर मैंने सबर किया तो मुझे सबर का फल मिला है और अगर जिनकी वज़ा से मैंने सबर किया उसने भी सबर किया है उसकी भी जिन्दगी बहुत एफेक्ट हुई है तो मैं उसके लिए भी दौा गोँँ कि उसकी जिन्दगी भी सुन्त हो जाए क्योंकि लोग जब बोलते हैं ना वो नहीं सोचते कि किस के बारे में बोल रहा है और क्यूं बोल रहा है मैं कहती हूँ मैं सह जाओंगी जिन बच्चों ने भी जिन्दगी गुजारनी है ना उनके लिए सहना बहुत मुश्किल होगा तो उनके लिए भी मैं कहती हूँ खुदारा आप लोग बोलते वक्त जरूर सोचें बातों का जवाब दे सकती हूँ जो घर पर बैठी है शायद वो ना दे सके लेकिन उसके बी अंदर कुछ तकलीफ हैं तो होंगी अच्छा आपके आप ज़रा शोकिया खताब की जारे है एक बड़ा इंपॉर्टन क्वेस्टिन जो मुझे लगता है जो मैं सोगया कि वो अभी भी लोग उसको कही ना की प्रमोट कर रहे हैं वह ट्रॉली कल्चर आपको लगता है वह होना चाहिए कि जब बात पकी नहीं होती ना तो लड़की के ज़रते नफस बड़ी मजरू होती क्या पूरी ट्रॉली से जा क्या लड़की ने अगर रूम में आना है तो इसके आने का एक बहाना होता है तो पर दस लोग आते हैं जाते हैं लड़की बहुत हर्ट होती है यह तो बात कंफरम हो चुकी हो आपकी फाइनल हो उसके बात प्रॉनली वगरा निक करा हैं लेकिन ऐसे नहीं आना चाहिए जो आपके लेक भी बिज़ादे रिस्टे-वालिया रिस्ता काला ने गयर तॉसके लिए तो इसके लिए यह इज आपर ड़िया नको बेश्यु भी ता हैनसे तो बंडी तुसक्त लोग करें लोगों की बढ़िए लोग आप क momencie के बायरे उसमें से अगर बीस लोगाने वरा को बी तो कोशिश करें कि आप उनको भी ऐसा हीट मत करें आप लोग अपना बहुत सवाओ कि अपना ख़यल रखे का शादरी अब अबादरी आपको अलाब के गम से नहिफूज रखे काल मिलेंगे लाफ पर गया झाल झाल झाल